इस वीडियो में हम बात करेंगे ICMAI का एक most most urgent reminding to all CMA student, चाहे आप cma foundation का हो, इंटर का हो, फाइनल का हो। लास्ट अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए, लास्ट गोल्डन अपॉर्चुनिटी इसे कह सकते हैं। इसके बाद आप समझ सकते हैं कि आप सभी के लिए एक बैड न्यूज़ ही होगा। Now first of all update बताऊं उससे पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड जो साइड में बेल आइकन वाला बटन से प्रेस कर देना, ताकि cma exam regarding कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट और नोट्स आप मिस ना कर सके। और एक बात, अगर आप सभी ने अभी तक grow knowledge telegram channel नहीं ज्वाइन किया तो जाके ज्वाइन कर लेना, because आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। वाई? Because वहाँ पे आप सभी के लिए जो भी इंपॉर्टेंट नोट्स होते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट लगे मुझे कि cma inter final foundation के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे एमसीक्यू हो या फिर एमटीपी, आरटीपी या फिर स्कैनर्स, वो वहाँ पे मैं अपडेट करते रहता हूँ। सो अपडेट स्टार्ट करते हैं। ये एक लास्ट अपॉर्चुनिटी आप कह सकते हैं हर सीएमए स्टूडेंट्स के लिए। क्या सर कि cma inter final foundation जितने भी स्टूडेंट हैं उनका रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट जो है सेवनटीन अगस्त, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सत्रह अगस्त लास्ट डेट है cma inter, cma final, cma foundation का रजिस्ट्रेशन का। अगर आप चाहते हो कि दिसंबर 2023 में एग्ज़ाम देना है आपको, तो ये एक लास्ट अपॉर्चुनिटी सत्रह तारीख आज। अगर आप आज अगर आप सभी ने आज रजिस्ट्रेशन कर लिया तो ये समझ जाए कि दिसंबर 2023 के लिए आप एलिजिबल हो जाएंगे। अदरवाइज आप अगर आज छोड़ के कल रजिस्ट्रेशन करते हो तो जून 2024 में आप एलिजिबल होंगे एग्ज़ाम देने के लिए। सो, अगर कोई स्टूडेंट ऐसा हो जिसे चाहिए कि सर मैं दिसंबर में एग्ज़ाम दूँ, तो प्लीज़ आज रजिस्ट्रेशन कर लेना। अगर आपको रजिस्ट्रेशन करने ना आता हो तो प्लीज़ मुझे पर्सनल मैसेज करना, आपका रजिस्ट्रेशन करके मैं यहाँ से आपको दे दूंगा, ताकि कोई भी स्टूडेंट्स ये प्रॉब्लम ना फेस करे, ये डाउट ना फेस करे कि सर मैं एग्ज़ाम एग्ज़ाम नहीं दे पाया दिसंबर का, मैंने रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाया। और एक कॉमन सा डाउट आ रहा है कुछ स्टूडेंट्स का कि sir exam form and registration में डिफरेंस क्या है। ये बहुत छोटा सा ना के बराबर डाउट आना चाहिए, फिर भी कुछ लोग के माइंड में आ गया। तो रजिस्ट्रेशन वो होता है जहाँ पे हम अपना लाइक cma foundation हो, cma inter हो, cma final हो, तो कुछ स्टूडेंट कमेंट किया सर जो छः हज़ार वाला होता है वो सीएमए रजिस्ट्रेशन कहते हैं क्या? एक cma foundation का स्टूडेंट ने मैसेज किया था। तो आप सभी को पता होगा रजिस्ट्रेशन एंड एग्जाम फॉर्म में क्या अंतर होता है। रजिस्ट्रेशन करके हम खाली इनरोल हो जाते हैं एंड एग्जाम फॉर्म तब भरते हैं जब हमको एग्जाम देना पड़ता है। तो यही डिफरेंस है कि एग्जाम फॉर्म एंड रजिस्ट्रेशन में। होपफुली आप सभी समझ रहे होंगे। अगेन बोलता हूँ कि आज लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का, प्लीज़ प्लीज़ रजिस्ट्रेशन कर लो, दिसंबर में एग्जाम देके क्वालिफाइड हो जाओ। Thank you students. Again बोलूँगा, अगर आप सभी यूट्यूब चैनल पर नए हो तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और जो साइड में बेल आइकन वाला बटन को प्रेस कर देना, ताकि cma exam regarding कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट, अनाउंसमेंट और नोट्स आप मिस ना कर सके। Thank you students.